बरखा अपनी बहू कोयल के साथ रहती थी। उसके घर पर नौकरानी धन्नो भी काम करने आती थी। धन्नो काम में तो बहुत अच्छी थी, लेकिन उसमें एक और खूबी थी और वो थी चुगलियाँ करना। चुगलियाँ करके उसे बहुत खुशी मिलती थी। एक दिन, ये लो मोटी मालकिन, आपकी गर्मा गर्म चाय और ये तले हुए चटकदार पकोड़े, खाओ और मौज करो। अरे वाह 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 धन्नो, तूने तो दिल खुशी कर दिया। अगर मोटी मालकिन, कैसी है आपकी नई बहुरिया? कोयल बहू तो बहुत अच्छी और गुणवान है। उल्टा मुझे तो इस बात का डर था कि मेरी बहू कहीं तेज ना निकले। वो क्या है ना मोटी मालकिन, कुछ लोगों के खाने के दांत कुछ और होते हैं और दिखाने के कुछ और होते हैं, बिल्कुल हाथी के जैसे। हैं? क्या मतलब? मेरा मतलब ये है कि आप जिस बहू को इतनी अच्छी और गुणवान समझ रही हो, वो है तो इस नए जमाने का फॉल्टी पीसी। और इस जमाने की सारी लड़कियां धीरे धीरे करके अपनी सास को अपनी उंगलियों पर डिस्को डांस कराना अच्छी तरह से जानती है। ये तो क्या कह रही है धन्नो? एकदम सही कह रही हूँ मैं मोटी मालकिन, गार्ड बांध लो आप मेरी बात को। धन्नो की बातें सुनकर बरखा सोच में पड़ जाती है। वही धन्नो झाड़ू मारते हुए कोयल के कमरे में पहुंच जाती है और वहां जाकर उसे कहती है, और छोटी मालकिन, कैसा लग रहा है नया नया ससुराल? अच्छा लग रहा है, बस माँ पापा की थोड़ी याद आ रही है। अब मुझे यहाँ घुल मिलने में थोड़ा टाइम तो लगेगा ही ना। भगवान ही जाने, क्योंकि मायके और ससुराल में जमीन आसमान का फर्क होता है। सास आखिर सास ही होती है। एक सास के होते हुए भी कभी कोई बहुत चैन की सांस ले पाई है? धन्नो यहाँ पर भी आग लगाकर चली जाती है। अब सास बहू दोनों के मन में एक दूसरे के प्रति शंका कुशंका होने लगती है। छोटी मालकिन, आप सच में बहुत सुंदर हो। पता नहीं फिर मोटी मालकिन को क्यों आप बदसूरत लगती हो। वो तो कह रही थी कि आपके हाथ का खाना भी एकदम बेस्वाद होता है। क्या ये तुम क्या कह रही हो धन्नो? हाँ छोटी मालकिन, झूठ बोले कौवा काटे, मैं सच बोल रही हूँ। मैंने खुद ने अपने इन कानों से सुना है मोटी मालकिन को फोन पर ये सब कहते हुए। कितनी दोगली है मेरी सास, सामने कुछ और और पीछे कुछ और। हम्म, बताना मत मैंने ये सारी बातें बताई है, मैं तो बस आपको सावधान कर रही हूँ और जो सच है वो बता रही हूँ। बाद में जब सास घर पर वापस आती तभी कोयल बरखा से लड़ने लगती। क्यों माँ जी, बहुत बुराइयां करती हो आप मेरे पीठ पीछे। बदसूरत बेस्वाद खाना बनाती हूँ ना मैं, और ना जाने आपने क्या क्या बकवास की होगी। बहू, ये सब तो क्या कह रही है, मैंने तेरी कभी बुराई नहीं की, वो तो मैं अपनी सहेली को नई बहू के बारे में बता रही थी। नहीं, मैंने खुद अपनी कानों से सुना है, आप मेरी बुराई कर रही थी और अब आप अच्छे बनने का ढोंग कर रही हो। चुप ही रहो आप। अरे ओ कल की आई नाशपीती निगौड़ी, एक चमाट मारूंगी तो बेहोश हो जाएगी। खुद को समझती क्या है निठल्ली नालायक, आखिरकार तूने अपने असली रंग दिखा ही दिए ना। अगर आप गिरगिट की तरह रंग बदलोगी तो मुझे भी गिरगिट की तरह ही बनना होगा, समझी ना आप? खुद को देखो पहले, कैसे सांड की तरह फैले जा रही हो। आपके हाथ की चाय पीकर तो इंसान बेहोश ही हो जाएगा। अगर चाय इतनी घटिया है तो फिर खाना खाकर तो मौत ही आ जाएगी। तेरी इतनी हिम्मत, रुक जा, आज तो तेरी जुबान में काट कर ही रहूंगी। बरखा बेलन और कड़ाची लेकर कोयल को मारने लगती है और ये सारे तमाशे को नौकरानी धन्नो रसोई में खड़े रहकर मजे से देख रही होती है और खूब हंसती है, मानो वो किसी टीवी सीरियल को देख रही हो। ऐसे ही एक रोज कोयल और उसका पति करण दोनों अपने हनीमून की प्लानिंग कर रहे होते हैं। तभी धन्नो कोयल के पास जाकर कहती है, छोटी मालकिन, छोटी मालकिन, आपको एक बात बतानी थी। वो परसों यहाँ से घर जाते वक्त मैंने छोटे मालिक को एक काफी की दुकान के बाहर एक लड़की के साथ काफी पीते हुए देखा। दोनों एक दूसरे से बहुत मीठी मीठी बातें कर रहे थे। उनके चेहरे को देखकर तो यही लग रहा था। क्या करण और वो भी किसी और लड़की के साथ कॉफी पी रहा था? नहीं, मैं इस करण के बच्चे को नहीं छोड़ूंगी। आने दो इसे। सुबह हनीमून के सपने दिखाकर शाम को कहीं और जाकर रंगरलियां मनाता है। आज तो मैं इसे नहीं छोड़ूंगी। शाम में जब करण वापस आता है तब कोयल उसके साथ बहुत झगड़ा करती है, जिसका live telecast Dhanno madam full on मजे के साथ देखती है। लेकिन कोयल मेरी जान, मेरी बात पर विश्वास करो, वो लड़की मेरी बहन की तरह है। जैसे तुम सोच रही हो वैसा कुछ भी नहीं है। चुप रहो तुम करण, मैं तुम्हें अच्छी तरह से जानती हूँ। तुमसे शादी करना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। I hate you Karan, I hate you. <laughs> <laughs> और लड़ो और लड़ो, मेरा काम है बस झगड़े का तड़का लगाना, फिर आगे जो होता है उसे आराम से बैठकर देखते हुए मजे करना। <laughs> धन्नो की सारी बातें बरखा देख और सुन लेती है और वो उसे फोन पर रिकॉर्ड भी कर लेती है और तभी के तभी वो कोयल और करण को भी दिखाती है। धन्नो, ये तूने बिल्कुल भी सही नहीं किया। तुझे तेरे इस किए की सजा तो मिलकर ही रहेगी। इसे अभी के अभी घर से बाहर निकालो माँ, निकल जाओ हमारे घर से और कल से यहाँ आने की कोई जरूरत नहीं है। धन्नो का पर्दाफाश होने पर वो बहुत घबरा जाती है। नहीं नहीं मालकिन, ऐसा मत बोलिए, मुझे माफ कर दीजिए। मैं कहाँ पर जाऊंगी, मुझे कहीं और नौकरी भी नहीं मिलेगी। मुझ पर रहम कीजिए, मेरी एक छोटी सी बच्ची भी है, प्लीज मुझे काम से मत निकालिए। ये सब तुझे तब नहीं समझा जब तू चुगलखोरी कर रही थी। हम्म? मेरे घर पर टीवी नहीं है मालकिन, इसीलिए मैं यहाँ पर आकर चुगलियाँ करके झगड़े लगाती थी ताकि मुझे लाइव झगड़े देखने को मिले और मेरा मनोरंजन हो। लेकिन मुझे नहीं पता था कि मेरी ये मस्ती मुझ पर इस तरह भारी पड़ेगी। मुझे काम से मत निकालिए मालकिन, मैं आप लोगों से विनती करती हूँ। ठीक है, ये तुझे हम आखिरी मोहलत दे रहे हैं। अगर तूने फिर से कोई चुगलखोरी की तो तुझे हम कहीं का नहीं छोड़ेंगे। सास बहू और करण तीनों भी धन्नो को माफ कर देते और अगले दिन से धन्नो चुपचाप काम करने लगती है और चुगलियां करना हमेशा के लिए छोड़ देती है।
किंजल अपने मम्मी पापा सुधा और गिरीश के साथ रहती थी। किंजल की हमेशा से ही एक अमीर घर में शादी करने की इच्छा थी। एक दिन किंजल अपनी सहेली प्रीति के संग एक पार्क में बैठी हुई होती है।
तुझे पता है किंजल, कल मुझे देखने लड़के वाले आ रहे हैं। लड़का दिखने में ठीक ठाक है, लेकिन बात करने पर मुझे वो बहुत अच्छा लगा। देखते हैं अब क्या होता है।
लेकिन लड़का कमाता कितना है? वो अमीर तो है ना?
नहीं किंजल, वो इतना अमीर भी नहीं है, लेकिन अच्छा कमा लेता है। तेरी शादी की बात कहाँ तक पहुँची?
रिश्ते तो काफ़ी सारे आते हैं, लेकिन प्रीति, मुझे तो किसी अमीर घर में ही शादी करनी है। मैंने पहले से ही अमीर घर की बहू बनने का ही सपना देखा है। भगवान करे कि वो एक दिन पूरा हो जाए, क्योंकि यहाँ घर में तो मेरी माँ एक भी इच्छा पूरी नहीं कर पाती। जब देखो तब माँ, अभी हमारे पास इतने पैसे नहीं है, बाद में देख लेंगे, यही बोलती रहती है। इसीलिए मुझे एक अमीर लड़का ही चाहिए जो मेरी सारी इच्छाएं पूरी करे। तुझे कैसा लड़का चाहिए प्रीति? मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि लड़का अमीर है या गरीब, लेकिन वो मुझे सच्चा प्यार करने वाला होना चाहिए। अगर वो मुझे प्यार ही नहीं करेगा तो उसके पैसे लेकर मैं क्या करूँगी? मैं तो ऐसे लड़के को शादी के पहली रात ही लात मारकर कहीं दूर उड़ा दूंगी। <laughs> किंजल और प्रीति दोनों इस बात पर खूब हंसते हैं। किंजल के माता-पिता सुधा और गिरीश उसके लिए कई सारे रिश्ते ढूंढते हैं, लेकिन उन्हें कहीं भी कोई अच्छा लड़का नहीं मिल रहा था। लेकिन एक दिन उनके घर पर संजय नामक एक लड़का अपने माता-पिता मनोरमा और सहदेव के साथ आता है। सुधा जी, हमें तो आपकी बेटी किंजल बहुत पसंद आई। और मेरी तरफ से भी हाँ है। किंजल, ए किंजलिया, बोल जल्दी, तेरी क्या इच्छा है? तुझे संजय जी पसंद है ना? बोलो बेटा, क्या तुम संजय जी के साथ शादी करने के लिए तैयार हो? ओफो, अब मैं क्या करूं? मुझे शादी करके सेटल भी होना है और अमीर भी होना है। लेकिन जाने दो, ये संजय वैसे भी बहुत अच्छा दिख रहा है और मन का भी साफ लग रहा है। जैसा प्रीति ने कहा, सिर्फ पैसे लेकर क्या करूंगी, लड़के का मन भी साफ होना चाहिए। और ये वैसे अच्छी पोस्ट पे है, इसके आगे इंक्रीमेंट भी हो जाएगी। क्या हुआ किंजल बेटा, कुछ तो बोलो। हम्म, हाँ हाँ अंकल जी, मैं मैं संजय से शादी करने के लिए तैयार हूँ। किंजल के हाँ कहने पर दोनों परिवार वाले मुंह मीठा करते हैं और किंजल और संजय की शादी तय हो जाती है। कुछ दिनों बाद शुभ मुहूर्त देखकर उन दोनों की शादी हो जाती है। शादी के बाद संजय किंजल को खूब प्यार देता है। वो भले ही उसे अमीरी नहीं दिखाता है, लेकिन गरीबी में ही वो उसे पूरी तरह खुश रखता है। दोनों हनीमून के लिए शिमला जाते हैं। जब किंजल का जन्मदिन आता है तभी संजय पूरे घर को अपने हाथों से सजाता है और अपने हाथों से किंजल के लिए बर्थडे केक भी बनाता है। हैप्पी बर्थडे किंजल, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और आज ये जो कुछ भी मैंने किया है तुम्हारे लिए, ये सब मैंने बहुत दिल से किया है Kinjal. I really love you. Thank you so much Sanjay, तुम बहुत अच्छे हो। मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ मेरे संजू। और तुम मेरी प्यारी किंजू। <laughs> संजय और किंजल का प्यार वक्त के साथ बढ़ता ही जाता है। कुछ सालों बाद दोनों को बच्चे हो जाते हैं, एक बेटा अभीर और एक बेटी पीहू। संजय अब एक नई कंपनी में काम करने लगा था और वहाँ पर उसकी मुलाकात मालिनी नाम की एक अमीर औरत से होती है। मालिनी रूप रंग से बहुत खूबसूरत होती है। जब वह संजय को पहली बार देखती है तभी उसे उससे प्यार हो जाता है। मैम, ये पेपर्स, वो सिसोदिया एंड सन्स की कंपनी की डिटेल्स है इसमें। मैं चलता हूँ अब, मुझे कुछ अर्जेंट मेल्स करने हैं। अरे अरे रुको तो संजय, तुम भी ना बस घोड़े पर सवार रहते हो। आज तो तुम्हें मेरे साथ चाय पीनी ही होगी। लेकिन मैम वो। कम ऑन संजय, चिल। तुम्हारे प्रोसेस की क्लाइंट मैं ही हूँ, डोंट वरी, तुम्हें कोई फायर नहीं करेगा जब तक मैं अप्रूवल ना दूँ। फिर मालिनी और संजय ऑफिस के कैफ़े में जाकर चाय पीते हैं। मालिनी अब संजय के बहुत करीब आने लगती है। एक रात घर जाते समय बहुत तेज तूफानी बारिश आ रही थी। तभी संजय के पास ना छाता था ना कोई ऑटो रुक रही थी। अरे यार, इस बारिश को भी अभी आना था। घर पर पीहू और अभीर को प्रॉमिस किया था मैंने कि आज मैं उनके साथ ही डिनर करूंगा, लेकिन ये बारिश तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही। तभी वहाँ पर एक चमचमाती हुई कार आती है जिसमें मालिनी होती है। संजय, बहुत तेज़ बारिश आ रही है, जल्दी से बैठो, आओ, I drop you. वैसे भी आज रेड अलर्ट कर दिया है, बाहर रुकना डेंजरस हो सकता है। No no ma'am, I will manage, thank you. हिचकिचाओ मत संजय, मैं ऑफिस में तुम्हारी बॉस हूँ, बाहर तो मैं तुम्हारी दोस्त हो सकती हूँ ना, क्यों? चलो चलो, अब जल्दी से बैठ जाओ। फिर संजय मालिनी के कार में बैठ जाता है और वो उसे उसके घर ड्रॉप कर देती है। तभी संजय उसे घर पर डिनर के लिए बुलाता है। मालिनी उस रात संजय के घर पर ही खाना खाने आती है। हेलो किंजल, संजय तुम्हारी बहुत बातें करता है, तुम बहुत खूबसूरत हो और ये चॉकलेट्स तुम दोनों क्यूट क्यूट बच्चों के लिए। Thank you.
Thank you.
अच्छा हुआ जो आपने इन्हें छोड़ दिया घर तक। चलिए मैं जल्दी से सारा खाना परोसती हूँ, सब रेडी है, एकदम गर्मा गर्म। ओके, खुशबू सुनकर ही मुंह में पानी आ रहा है। <laughs> फिर मालिनी और संजय का पूरा परिवार मिलकर साथ में खाना खाता है और ढेर सारी बातें करते हैं। मालिनी संजय के प्यार में दिन ब दिन और पागल होती जा रही थी। वो उसका प्रमोशन भी कर देती है और एक दिन उससे कहती है, Sanjay congratulations for your promotion. वैसे अब प्रमोशन मिल गया है तो ज़िम्मेदारी भी बढ़नी है। हम दोनों को अब एक बिजनेस ट्रिप पर जाना है। एक क्लाइंट है जो मसूरी में रहते हैं, उनके पास ही हमें जाना है।
लेकिन मैम, इसके लिए तो पूरी टीम भी साथ चलेगी ना,
या सिर्फ आप और मैं? प्रमोशन तुम्हारा हुआ है संजय, ना कि पूरे ऑफिस का। तुम एक स्किल्ड पर्सन हो, इसीलिए इट्स अप टू यू, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। ऑफिस वर्क है इसीलिए मैंने तुमसे कहा, बाकी तुम्हारी मर्जी। वैसे ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अगर तुम इसे हाथ से जाने देना चाहते हो तो कोई बात नहीं।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मैं मैं चलूँगा आपके साथ।
फिर संजय और मालिनी दोनों बिजनेस ट्रिप पर जाते हैं, लेकिन ये कोई बिजनेस ट्रिप नहीं होती, बल्कि ये तो मालिनी की सोची समझी साजिश होती है ताकि वो और संजय अकेले में वक्त बिता सके। किंजल का यहाँ मन नहीं लग रहा था। उसके दिमाग में सिर्फ यही बात चल रही होती है कि सिर्फ दो लोग बिजनेस ट्रिप पर, ये बात अब तक मेरे पल्ले ही नहीं पड़ रही। एक बार संजू को वीडियो कॉल कर लेती हूँ, तभी मेरे मन को शांति मिलेगी। किंजल संजय को वीडियो कॉल करने ही वाली होती है कि उससे पहले उसे एक अननोन नंबर से कुछ फोटोज आते हैं जिसमें संजय ने मालिनी को अपनी बाहों में उठाया होता है और वो दोनों बहुत करीब होते हैं।
नहीं, ये क्या?
आखिर क्या हुआ मालिनी और संजय की बिजनेस ट्रिप पर? क्या मालिनी की तरह संजय भी मालिनी से प्यार करने लगा है? जानने के लिए हमारा अगला episode देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।